अभी हम अपने प्रियाग राज के कंपनी गार्डन यानि की चंसेखर आजात पार्क में आ गये हैं और आज दोस्तों यहां पे फूलों कोई परदर्सनी लगी हुई है तो आप लोगों को दिखाने के लिए लेके आया हैं परदर्सनी तो यह देख सकते हैं गेट से प्रिव कि लगा के हम पें सजाक एल रखा गया है यह इसे रिंग में हा息 है और और यह फ Boulder का बना हुआ है जोगों के और दोनों तरब लगा ओरोट को पूरा सजा गया है और हम अंदर अभी चलके आप लोगे को पार्कו में भी दिखाते पूरे पार्क में भी यहां पहें परद्रसनि के लिए रखा गया जोटे पदेंग्यों में कई बरायेटी को रखा गया है और दोस्तों आप लोगों को बताना चाहें कि आने पहले आप लोग अपने छोटे-छोटे बच्चे बच्चिया हैं उनको जरूर लेकर आईएगा क्योंकि यहां पर आप लोग छोटे-छोटे बच्चियों को दिखाएंगे बच्चों दिखाएंगे तो उस विफीन प्रकार के यहां पर हमारे ख्याल से लगभग साव प्रकार के यहां पर रखे गए है फोल के यहां पर छोटे प्लांट जो भी है हें सब फूलों के रखे बेगा हैं ऍसलिए सदें गेदा हुवा गुलाब हुआ हुआ और भी कड़ों कर अधक आधर आने के लिए 10 रुपे का टिकट हम दिये हैं 10 रुपे का टिकट भी लगता है और यहीं पर तीन दिन लगता है तीन दिन पर दोनी लगता है आज शरू हुआ है अभी तो अभी धाटन हो गाट जो की THIS लोग आएंगे आईस लोग आएंगे नगर आयुक्त लोग आएंगे और हमारे प्रियाग राज के मेज़ा एंटी पीसी के जो मुख्य हैं वो भी आएंगे यहां पर उद्घाटन करने के लिए उनको भी बुलाया गया है आएसे करके कई अधिकारी लोग आएंगे अभी उद्घाटन करेंगे इसका तो हम पार्क में अंदर आ चुके हैं दोस्तों अभी पूरा आप लोग पूरा पार्क चारो तरफ टहल के दिखाते हैं और देख सकते हैं पूरे पार्क में यह आरेफ का जहंडा लगाया गया है और आरेफ के जमान भी इसमें सायोग दे रहे हैं और देख सकते हैं स्टाटी में यह गमला रखा गया है और एक एक जगह देख सकते हैं एक ही बराइटी का कई प्रकार का है यह इसमें देख सकते हैं इस गमले में और इस गमले में देखिए जोकि एक ही जात का है एक ही ज और धीरे धीर बढ़ती ही जा रही है लोग आ रहे हैं धीरे धीरे यह देख सकते हैं दोस्तों याँ लोग ड्वार फश्विक्रेणों ये देख़िए और इस पर के दोनों तरफ भी यहां पर गमले रखे गया है और सभी में एक आगास टाइप काूंसे जाती का प Надо है उसमें लिखा गया है सभी किसी डंडे मत सरस्ते इस में गर्द है इससे लोग newer सकें कि किस जाति का Erstie का है और कौन सा पाधा है क्या है इसमे डीटेल में लिखा हुआ है छोटा छोटा लगाे सकते हैं यह सफेद कलार में इसमें लिखा गया यह देखिए दोनों तरफ ऐसे पार्क के दोनों तरफ रखा गया दोस्तों यह देखिए क्योंकि दोपार का दो बज रहा है दोस्तों और बहुत अच्छा व्यूज आ रहा है यहां पर बहुत ही अच्छा यहां पर प्रकित से लग रहा प्रकित से मिलन हो रहा है क्योंकि यहां पर भीन भीन प्रकार के फूल रखे गए हैं पार्क के चारों तरफ रखे गए हैं बहुत अच्छा लग रहा है दोस्तों यहां पर आज मौसम भी सुना रहा है ठंडा लग रहा है हलका ठंडा हलका ग्रम लग रहा है एक दम मस्त मौसम भी है बहुत अच्छा लग रहा है दोस्तों परदर सने में यहां के यह देख सकते हैं दोस्तों कितना बहतरीन व्यू जा रहा है लोगों की संख्या धिरे धिरे बढ़ती ही जा रही है यह देख सकते हैं जंडा कितना बहतरीन लग रहा है आरे अपका बहुत ही अच्छा लग रहा है दोस्तों हमको तो यह देखिए इधर भी रखा गया है गमला यह देखिए इधर भी रखा गया दोस्तों देख सकते हैं इधर गेदा का रखा गया है गेदा का फूला यह देख सकते हैं इस जो जो भद्रीं है सारे भद्रआत्य कर नाम लिखा गया है यदे सकते हैं इधर भी गयाय कह Northern वे अẫn। यह दे चे चेकते हैं क्यों कि दोसरे जाति कह parenthरीं कर यह देशक्ते हैं यह जो कि खिड़ेते दोस्तो इधर भी गमला रखा गया है अब धीरे धीरे हम लोग आगे पढ़ेंगे एदेख सकते हैं इसरे पार्क में दोस्तों सजाया गया म dáAl जो कि रखा गया है बिन्नीफिन्फिर प्रकार के जातियों का फॉल रखा गया है छोटा छोटा पहुदा यह देश सकते हैं जौ लोग प्रकित से प्रेम करते हैं जो फोलों से प्रेम करते वो लोग जरूर आएंगे यहां पर और आना भी चाहिए दोस्तों हम तो सबको कहेंगे एक बार जरूर यहां पर आकर आकर देखना चाहिए यहां परदर्शनी को जो कि यहां पर अभी तीन दिन चलेगा यह दे सकते हैं दोस्तों देखिए यह देखिए किता अच्छा लग रहा है यह देखिए यह पार्क के चारो तरफ बगल बगल यह रोड बना गया है यह देखिए लोग टहल रहे हैं देख रहे हैं और वो जो ग्रीन ग्रीन पंडाल दिखाई दे रहा है दोस्तों उसमें फालो का सब्जियो का प्रदर्शनी लगा हुआ है वहाँ पर भी देख सकते हैं आप लोग फलो प्रदर्शनी को फलो सब्जियो का उसको हम दूसरे पार्ट्स में दिखाएंगे फलो का और सब्जियो का दूसरे पार्ट्स में दिखाएंगे वीडियो को और यह इस गेट से हम अंदर चलेंगे प्रिवेश करेंगे और पंडाल को भी दिखाएंगे जहां पर आती थी लोग अभी आएंगे उद घाटन करेंगे इसका परदर्शनी का यह देखिए अब अंदर धीर धीर हम प्रिवेश कर रहे हैं यह देखिए और आजाद जी का यहां पर लगा हुआ है चंसेखर आजाद जी का जो कि आजाद पार्क है ही यह देखिए यह भी फूलों से सजाया गया है यह गाय टाइप का बनाया गया है फूलों से ही बनाया गया है दोस्तों यह देख सकते हैं लोग अपना से लपी ले रहे हैं इदर में इंज्वाय कर रहे हैं यहां पर देख सकते हैं लोग कितना खूस है यहां पर आके अब हम आप लोग को पंडाल की तरब लेके चलते हैं और इसमें भी देख सकते हैं यहाँ पे भी रखा गया है गमला यहाँ पे भी देख सकते हैं इसमें भी देख सकते हैं सब फफेद सफेद जो लगा हुआ बोर्ट छोटा छोटा उसमें लिखा गया किस जाती का है किस ब्राइटी का है आप लोग इसको देखके पढ़ सकते हैं बच्चे देखेंगे तो उनको नालेज होगा दोस्तों बच्चो को जरूर लेके आईएगा छोटे-छोटे बच्चो को यह देख सकते हैं लोग देख रहे हैं पढ़ रहे हैं कि यह देख सकते हैं यह लिखा हुआ मेजा एंटी-पी-सी निरंतर प्रगत के पत्पर मेजा एंटी-पी-सी के मुख्य जो है वो भी आ रहे हैं अभी आएंगे आए अब लोग को पंडाल तरब लेग चलेंगे जिधर आतीस लोग अभी आके वहां पे आसंबोधन करेंगे यह देख सकते हैं यहीं पे करेंगे और दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक सेर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में तब तक क्लिए जैहन